गुट मॉनिंग फेंड्स जॉब सेंड के रिये में फिर से एक बार आपको सागत है तो आज का जो नियूर रिक्रोमेड़ा है वो ओयल इंडिया से आया है आप सभी जानते हैं ओयल इंडिया के बारे में तो इससे आपको जॉब अफर कर रहा है बोटल टोटली कुल मिला के 25 वाकेंट्स जिया गहा है यहां पर मेल और फीमेल तुनों केटागोरी अपलाई कर से थे क्योंकि बहुत सारे पोस्ट है तो 25 पोस्ट जो है वो इस पोस्ट के लिए आपको अलग-अलग केटागोरी में अपलाई करने का चांसेस मिला है तो जुरूर इस वीडियो के लाश अब तक देखिए और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लिए कि तो जुरूर सब्सक्राइब कर लिए तो कोई भी नोटिफिकेशन आप से मीस ना हो जाए तो इसलिए चैनल में जुरूर बने रही है तो चलो देखते हैं आज के वीडियो के बारे में तो देखिए यहाँ पर ओयल इंडिया से जो रिकुमेड़ा है वो टूटल ही आफ अलोवर इंडिया से अपना कर सकते हैं आपको जॉब लोकेशन सेलेक्शन होने के बाद ही पता चलेगा और 25 जो वैकेंसिस है जिसमें चार पोस्ट है मतलब चार अलग-अलग पोस्ट है परामेडिकल के लिए फाइक पोस्ट है फार्मासिस्ट के लिए फोर पोस्ट है नार्स के लिए थाडिंग पोस्ट है तो मतलब नार्सिंग ट्यूटर मतलब यहाँ थोड़ा सा बताना भूल गया नार्सिंग ट्यूटर मतलब नार्सिंग कोर्स कराने वाले यहाँ पर पांच पोस्ट यहाँ पर मिलने वाला है तो टोटल यो vacancy है 25 vacancy है यहाँ पर फेसर्स और एक्समेंस दोनों ही अपलाए कर सकते है कोई भी यहाँ पर अपलाए कर सकते है ist permanent job है फाइब सेक्टर में आप태 दीजी लीमिट में लीट जो दिख लुए कहा है paramedical lab technician के लिए 40 post है nursing tutorial के लिए 55 post पोस्ट पोस्ट नहीं age limit है पिरदफ लिमिट है नर्सिंंग के लिए nursing tutor के लिए 55 है और pharmacist और nursing के लिए के लिए 40S आपको एज लिमिट होना चाहिए, मतलब 40S तक आपको एज लिमिट होना चाहिए, उससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए, सिलेक्शन जो पॉसिडियर रहेगा, वो टोटली आपको लैब टेस्ट का और नार्सिंग ट्यूटर और फार्मासिटिकल टोटली जो है, वो वाकप इंटर्फी होगा, सिर्फ इंटर्फी के माध्धम से आप सिलेक्शन हो पाएंगे, कोई भी आदास एक्जाम और कोई भी मैं आपको बताऊंगा, कौन सा डेड में, आप जिस पोस्ट में अपलाई करेंगे, उसका कौन सा डेट रहेगा, और टाइमिंग भी कौन सा रहेगा, वो भी में आपको बताऊंगा, तो वीडियो को पूरा देखते जाएंगे, तो यहाँ पर देखी है, जो एप्लिकेसन नहीं दिना पड़ेगा free request अपलाई कर सकते हैं और सबसे बड़ी बात जो है यहाँ पे salary package वो अप्टा selection के बाद आपको पता चलेगा क्यूंकि वाकव इंटर्फ्यूव में आपको salary package आपको देखने को मिलेगा फिर फिर दूसरा option है वो आप science team में HS pass होना चाहिए मतलब PL pass और उसके साथ diploma medical library technician के लिए आपको diploma हो तो आप apply कर सकते हैं और minimum one year का experience होना चाहिए मतलब आप इस criteria लेकर आप apply करना चाहिए तो आपको experience चाहिए और आप bachelor medical laboratory pass out हो तो आपको कोई भी experience नहीं चाहिए और भी एक facilities दिया गया है आपको science team से pass out होना चाहिए उसके बास certificate होना चाहिए certificate course होना चाहिए medical laboratory से उसके साथ two year का experience मतलब qualification का experience भी चाहिए nurse tutor के लिए आपको bsc nursing pass out होना चाहिए उसके साथ two years आपको experience चाहिए फार्मासिस्ट के लिए आपको 10 plus 2 science team से और उसके साथ आपको diploma होना चाहिए pharmaceutical department से मतलब फार्मासिस्ट से आपको two years का pass out होना चाहिए और उसके साथ आपको minimum two years का कोई भी working का experience आप देखा चुके तो आप apply कर सकते हैं मतलब कोई भी फार्मासिटिकल सेक्टर में आप काम कर चुके तो उसका experience आप देखा देंगे तो आपको मिल सकता है और यहाँ पर देखिए जो nursing है वो आपको diploma पासओ आउट होना चाहिए और GNM, ANM कोई भी है आप apply कर सकते हैं और उसके साथ आपको three point five मतलब साड़ तीन साल के लिए आपको experience होना चाहिए तभी apply कर पाएंगे और यहाँ पर और option दिया गए है दिप्लोमा आपको general nursing मतलब GNM मैं पहले बता चलों GNM, ANM कोई भी एक pass out होते है अप्लाए कर सकते है उसके साथ two year को experience मतलब कुछ qualification के साथ experience भी चाहिए और कुछ qualification साथ कुछ post के लिए आपको फ्रेसर भी apply कर सकते है तो salary package आपको बहुत आच्छा का सा मिलने वाला है तो आ apply का date है यह actually आपको work queen interview का date है तो date आपको में दिखा देता हुए आपर देखिए pharmaceutical के लिए मतलब 10 August, nurse tutor के लिए 12 August, pharmacist के लिए 11 August, nurse के लिए 13 August तो खुल मिला कर देखा जाए यहापे सिर्फ आपको time दिया गया है 11 a.m, 11 7 a.m से 11 a.m के अंदर आपको interview देना होगा और interview का procedure क यह बाद ही पता चलेगा तो अप्लाई करने के बाद ही पता चलेगा तो अप्लाई करने का procedure है आपको ध्यान से पल लेना है और कौन सा पोस्ट के लिए कितना salary रहेगा वह भी आपको बता देंगे तो salary details भी आप देख सकते है पूरा आपको जानकर यह मिल चुका होगा अ असा करता हूँ पूरा डिटेस आपको इजीली जानकर इमिन चुका होगा तो आप जल से जल अप्लाई कर दीजे और अप्लिकेशन का जो फॉर्म है मैं पहले आपको फिर सी फिर पर एक बाद दिखा दिता हूँ आप अप्लिकेशन का फॉर्म या पर दिया गया है तो इस फ जाने से पहले मैं यहीं कहूंगा आपको डेली बैसी जीके का नॉलेज चाहिए तो आप इस चालन्ड में जाकर भी जौन सकते हैं यहां पे डेली जीके और नॉलेज आपको मिलता रहेंगे तो इसी तरीके से मैंने जाब अप्लिकेशन का फिर से हाजर हूँगा तब तक अबने खिया लेकिये बाए